के अग्रोहा मार्ग पर एक ही गोदाम में चल रही खाद्य कीटनाशक और घी बनाने की फैक्ट्रियों पर सीएम फ्लाइंग की कार्रवाई दो दिन चली थी, जिसके बाद अब मामला दर्ज किया गया है। इस कार्रवाई में सीएम फ्लाइंग के प्रभारी विक्रमजीत भादु, कृषि विभाग के डिप्टी डायरेक्टर बलवंत भी मौजूद रहे। पुलिस ने नकली घी बनाने के आरोप में Dev food product Agroha road Barwala के मालिक विकास के खिलाफ कई धाराओं के तहत मुकदमा दर्ज कर दुकान में रखे घी को पुलिस ने कब्जे में ले लिया है। देव फूड प्रोडक्ट के गोदाम से पुलिस को भारी मात्रा में नकली घी, वनस्पति घी के कई डिब्बे और खाली पैकेट और केमिकल बरामद हुए हैं। Kargil India bio fertiliser company के मालिक के खिलाफ पुलिस और कृषि विभाग की जांच भी जारी है। यहां भी टीम को भारी मात्रा में खाद बनाने की मशीन, खाद और जिंक पोटाश कीटनाशक दवाई सहित खाली और भरे पैकेट मिले हैं। कई तरह के केमिकल भी टीम को बरामद हुए हैं। सीएम फ्लाइंग की टीम ने शुक्रवार को अग्रोहा मार्ग पर दबिश दी थी। यहां बरामद सामग्री की टीम ने सैंपल भी लिए थे। प्रदेश में नकली घी का कारोबार धड़ल्ले से चल रहा है। कल सीएम फ्लाइंग टीम ने पानीपत में नकली घी बनाने वाली फैक्ट्री पर छापा मारा था, जहां चार बड़ी कंपनियों के ब्रांड लगाकर नकली घी बनाया जा रहा था। दो तस्वीरें भी हम आपको दिखा रहे हैं, हिसार की पहली तस्वीर और दूसरी तस्वीर पानीपत की। दोनों ही तस्वीरों में आप देखेंगे कि किस तरह से इस नकली घी के काले कारोबार पर यह शिकंजा कसा गया है। सीएम फ्लाइंग ने छापा मारा है और चार ब्रांड के दरअसल घी वहां पर मिले हैं जो नकली घी थे। और आप देखिए जरा, अमेज़न तक भी इसका पूरा कारोबार ये चल रहा था। अमेज़न पर भी लोगों को ये घी बेचा जा रहा था, यानी कि लोगों के स्वास्थ्य के साथ किस तरह से खिलवाड़ किया जा रहा था, इन दो तस्वीरों के जरिए आप अंदाजा लगा सकते हैं। हालांकि शिकंजा जरूर कसा गया है सीएम फ्लाइंग की तरफ से, लेकिन ये धंधा पूरी तरह से फल फूल रहा था।